नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, हिंदी व्याकरण और शिक्षण का पेपर नंबर बत्तीस आपके लिए लेकर आया हूं, जिसमें बहुत ही शानदार तीस प्रश्न आपको देखने को मिल रहे हैं। देखिए, सौ टेस्ट यहाँ पर है आपके लिए हिंदी के, बत्तीसवां टेस्ट है, मतलब सिक्सटी एट, अभी अड़सठ टेस्ट आपके और बचे हुए हैं। प्रत्येक टेस्ट में तीस प्रश्न है, टोटल तीन हज़ार प्रश्नों को हम हल करने वाले हैं। reet पात्रता परीक्षा जो जुलाई माह में आयोजित होगी और मेन exam 3rd ग्रेड का जो अक्टूबर माह में आयोजित होगा, उसके लिए बेहद ही उपयोगी है। चाहे आप लेवल एक से हो या दो से हो, वीडियो को जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, एक एक प्रश्न को व्याख्यात्मक रूप से समझेंगे। पहला प्रश्न देखते हैं साथियों। पहला प्रश्न है आपके, झीलों में तैर कर मनोविनोद करते हैं, यह वाक्य है वर्तमान काल का, भविष्यकाल का, भूतकाल का और इनमें से कोई भी नहीं। तो इनमें से कोई नहीं वाला विकल्प तो हम यहाँ हटा देते हैं, ये आपका आंसर नहीं होता है। साथियों, मनोविनोद करते हैं, करते हैं मतलब वर्तमान की बात की जा रही है, ना तो भूत की ना भविष्य की, तो ये दोनों ही विकल्प आपके उत्तर नहीं होंगे, बल्कि विकल्प एक आपका प्रश्न नंबर एक में सही आंसर होगा। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न नंबर दो पर। तो चलिए दूसरा प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर दो है, अपार पद का अर्थ है। अपार जो शब्द है इसका आपको अर्थ बताना है, बहुत अधिक, बहुत कम, पाप से मुक्त और किनारा। तो देखो, पाप से मुक्त, यहाँ पर अपार का मतलब पाप से मुक्त नहीं होता है, बहुत कम भी नहीं, बल्कि अपार मतलब जिसका, जिस पर पार न पाया जा सके, मतलब वो बहुत अधिक हो। तो यहाँ पर पहला विकल्प आपके प्रश्न संख्या दो में सही रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तीन पर। तो तीसरा प्रश्न है आपके, आधुनिक शब्द का सही विलोम शब्द है अर्वाचीन, अभ्यंतर, प्राचीन और परंपरागत। साथियों, प्रश्न नंबर तीन में आधुनिक शब्द का आपको विलोम बताना है कि भाई इसमें कौन, इसका विलोम क्या होगा। तो आधुनिक का अभ्यंतर तो नहीं होगा, अभ्यंतर का तो बाहर बाहर ही रहेगा, ये गलत है, ठीक है। अब पहला, तीसरा, चौथा, तो प्राचीन का आधुनिक, परंपरागत, अर्वाचीन, इनमें से क्या रहेगा? तो इसका सही उत्तर है तीसरे प्रश्न में चौथा विकल्प, आधुनिक का होगा साथियों परंपरागत, न कि प्राचीन, ठीक है। प्राचीन नहीं होगा, प्राचीन का नवीन होता है, ठीक है। इन चीजों को आपको याद रखना है। तो तीसरे प्रश्न में आपके चौथा विकल्प सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर चार पर। चौथा प्रश्न देख लेते हैं आपके। चौथा प्रश्न है, पर्यावरण शब्द में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है, गुण संधि है, यण संधि है और विसर्ग संधि है। तो देखो, पहले हम इसका टुकड़ा करेंगे पर्यावरण शब्द का। तो पर्यावरण शब्द का निर्माण हुआ है परि प्लस आवरण से। किससे हुआ है? परि प्लस आवरण। यहाँ पर परि उपसर्ग लगा हुआ है, लेकिन परि में बाद में है ई, ई में ई के बाद असमान स्वर आ रहा है, तो यहाँ पर ई का यह हो जाता है और शब्द बनता है पर्यावरण। और ऐसा कौन सी संधि में होता है साथियों? यण संधि में होता है। ऐसा कौन सी संधि में? यण संधि में। तो चौथे प्रश्न में आपके तीसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। क्लियर है सभी के प्रश्न नंबर चार, तीसरा विकल्प सही है साथियों।
देखो, हिंदी के अलावा साइकोलॉजी के भी सौ टेस्ट हैं आपके आपके साइकोलॉजी के तीस के आसपास तो हो चुके होंगे शायद, ठीक है। और टीचिंग मेथड की भी सौ टेस्ट है, राजस्थान जीके की भी सौ क्लासें और सौ टेस्ट है। चैनल पर नए हो तो ये चीज़ आपको याद होना चाहिए साथियों, इसी यूट्यूब चैनल पर बिल्कुल निःशुल्क है सारी चीज़ें। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पाँच पर। तो पांचवा प्रश्न, तत्सम व तद्भव रूप का असंगत युग्म है। श्वास का सांस, पानी का पानी, वाष्प का भाप और चरित्र का चरित्र। देखो, तत्सम व तद्भव का आपको असंगत रूप बताना है प्रश्न नंबर पांच में। श्वास तत्सम शब्द है और इसका सांस तद्भव होता है। वाष्प तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है भाप। चरित्र तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है चरित। लेकिन जो पानी शब्द है, पानी का पानी नहीं होता है साथियों, ये असंगत युग में है, ठीक है। ये तत्सम नहीं है, ये तत्सम नहीं है पानी शब्द, और ये तद्भव नहीं है, ये गलत दे रखा है। विकल्प दो आपके प्रश्न नंबर पाँच में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर छः पर। तो चलिए छठा प्रश्न देखेंगे आपके प्रश्न नंबर छः। हमें विवेकपूर्ण निर्णय लेने की आवश्यकता है, रेखांकित पद में कौन सा समास है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, क्रमधारय, बहुब्रीहि। अब यहाँ पर रेखांकित शब्द है आपके विवेकपूर्ण। देखो कोष्टक में मैंने उसको लिख रखा है, हमें विवेकपूर्ण, विवेकपूर्ण का समास विग्रह क्या होगा साथियों? विवेक के अनुसार, किसके? विवेक के अनुसार विवेकपूर्ण कहलाता है। अब ऐसा किसमें होता है? बहुव्रीहि में तृतीय अर्थ निकलता है जो कि नहीं है, विशेषता नहीं बताई जा रही है तो ये भी नहीं है। तत्पुरुष या अव्ययीभाव, इसका सही उत्तर होगा प्रश्न नंबर छह में, ये अव्ययीभाव समास का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? अव्ययीभाव का अनुसार। तो अव्ययीभाव आपके विकल्प एक में दे रखा है, तो साथियों प्रश्न संख्या छह में आपके पहला विकल्प सही है, विवेकपूर्ण मतलब विवेक के अनुसार। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या सात की ओर। तो सातवां प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर सात क्या पूछ रहा है आपसे प्रश्न नंबर सात। ये देखो, बसंत ऋतु आने पर फूल खिलने लगते हैं, यह कैसा वाक्य है? संयुक्त वाक्य है, सरल वाक्य है, मिश्र वाक्य है या इनमें से कोई नहीं? तो कोई नहीं को वापस हम विकल्पों में से हटा देते हैं। बसंत ऋतु आने पर फूल खिलने लगते हैं, यहाँ पर ये जो वाक्य है साथियों, दो वाक्य जुड़ रहे हैं क्या आपस में? नहीं जुड़ रहे हैं, गलत है। क्या यहाँ पर अलग अलग दो वाक्य है? बिल्कुल नहीं है, एक दूसरे पर आश्रित भी नहीं है, स्वतंत्र भी नहीं है, तो ये संयुक्त या मिश्र नहीं बल्कि ये सरल वाक्य का उदाहरण होगा। दूसरा विकल्प आपके सातवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर आठ पर। आठवां प्रश्न है, चांदी का जूता मारना, इसका अर्थ क्या है? रिश्वत देना, धनवान होना, धोखा देना और दिखावा करना।
तो बताओ भैया, आठवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपको सही लग रहा है? चांदी का जूता मारना, इसका सही अर्थ क्या होगा? ये जो मुहावरा है इसका आपको सही अर्थ बताना है। तो इसका सही अर्थ होता है चांदी का जूता मारना अर्थात रिश्वत देना। क्या होता है साथियों? रिश्वत देना। चांदी का जूता कितना अनमोल होता है साथियों, ठीक है, रिश्वत देना है एक तरह से। ये पहला विकल्प आपके प्रश्न नंबर आठ में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर नौ पे आते हैं। तो नौवां प्रश्न है, ठंडा लोहा गर्म लोहे को काट देता है, इसका क्या अर्थ है साथियों? शांति पर क्रोध की विजय होती है, क्रोध पर शांति की विजय होती है, धैर्य पर उतावलेपन की विजय होती है और झूठ पर सत्य की विजय होती है। तो ठंडा लोहा गर्म लोहे को काट देता है, इसका आपको अर्थ बताना है प्रश्न संख्या नौ में। एक बार थोड़ा सोच लीजिए कि भाई कौन सा विकल्प आपका इसमें सही हो सकता है। तो साथियों, ठंडा लोहा गर्म लोहे को काट देता है तो क्या शांति पर क्रोध की विजय होती है? जी नहीं, क्रोध पर किसकी विजय होती है? शांति की विजय होती है साथियों। विकल्प आपका दो सही है प्रश्न नंबर नौ में। देखो, ठंडा लोहा का मतलब शांति से लिया जाएगा, गर्म लोहे का मतलब क्रोध से लिया जा रहा है यहाँ पर। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या दस पर। दसवां प्रश्न देखते हैं। भाषा सीखने का स्वाभाविक और मनोवैज्ञानिक क्रम है पढ़ना, सुनना, लिखना और सुनना। बोलना, लिखना, सुनना और पढ़ना। सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना और इनमें से सभी। तो स्वाभाविक मतलब जिस क्रम में बच्चे भाषा सीखते हैं वो क्रम आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो साथियों, सबसे पहले बालक सुनता है, क्या करता है? सुनता है, श्रवण कौशल का विकास होता है। फिर बोलता है, बोलने के बाद में वो उन चीज़ों को पढ़ता है, पढ़ने के बाद में उन चीज़ों को लिखता है। मतलब इस प्रकार से आपके भाषाई कौशलों का विकास होता है। सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। तो ये किस विकल्प में दे रखे हैं साथियों? तीसरे विकल्प में दे रखे हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। तो थर्ड विकल्प आपके दसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या ग्यारह पर। ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर ग्यारह। अनुकरण वाचन किया जाता है छात्रों के द्वारा, शिक्षक के द्वारा, छात्रों व शिक्षक के द्वारा और मन ही मन छात्रों के द्वारा। तो बताओ भाई, अनुकरण वाचन यहाँ पर अनुकरण वाचन के संबंध में कि किसके द्वारा किया जाता है, कौन से विकल्प आपको, कौन सा विकल्प यहाँ सही लग रहा है। साथियों, सबसे पहले आदर्श वाचन करता है अध्यापक। कौन करता है आदर्श वाचन? अध्यापक करता है। अब उस आदर्श वाचन को सुनकर के छात्र उसको दोहराते हैं, जिसको कहा जाता है अनुकरण वाचन। तो कौन दोहरा रहा है? छात्र दोहरा रहे हैं। तो छात्रों के द्वारा अनुकरण वाचन किया जाता है, ना कि शिक्षक के द्वारा। शिक्षक के द्वारा जो वाचन किया जाता है उसको आदर्श वाचन कहते हैं। विकल्प एक आपके प्रश्न ग्यारह में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या बारह पर। बारहवां प्रश्न देखेंगे।
बारहवां प्रश्न है, व्याख्यान विधि का प्रमुख अवगुण है। अवगुण पूछा है, गुण नहीं अवगुण। अवगुण मतलब दोष भी आप इसको कह सकते हो, प्रमुख दोष है। यह एक समय लेने वाली प्रक्रिया है, क्या ये इसका प्रमुख दोष है साथियों? दूसरा विकल्प देखते हैं, यह ध्यान अवधि कम कर देती है। ध्यान अवधि मतलब ध्यान केंद्रण कम कर देती है, या क्या ये इसका सबसे प्रमुख दोष है? यह विचलित चिंतन के माध्यम से अधिगम को प्रोत्साहित करती है, क्या ये इसका सबसे बड़ा दोष है या अवगुण है? ये यह छात्रों द्वारा आत्म प्रयास को हतोत्साहित करती है। वैसे दोष तो चारों हैं, लेकिन जो सबसे प्रमुख अवगुण है या जो सबसे प्रमुख दोष है वो आपको प्रश्न नंबर बारह में बताना है। देखो बारहवें प्रश्न में आपके जो सही उत्तर है, व्याख्यान विधि जो कि एक शिक्षक केंद्रित विधि है साथियों, इसमें सिर्फ और सिर्फ शिक्षक के द्वारा क्रिया की जाती है, छात्रों के द्वारा कोई क्रिया नहीं की जाती है, अतः छात्र हतोत्साहित हो जाते हैं आत्म प्रयास करने को, यही इसका सबसे बड़ा दोष माना जाता है। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न नंबर बारह में सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेरह पे आते हैं। तेरहवां प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या तेरह है। देखो तेरहवें प्रश्न को, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण ह्यूरिस्टिक विधि का एक लाभ नहीं है? तेज प्रक्रिया होने के नाते यह एक निश्चित समय अवधि में निर्धारित पाठ्यक्रम को पूरा करने में सहायता कर सकती है। लाभ नहीं है, लाभ नहीं है वो देखना है, ह्यूरिस्टिक मतलब खोज विधि का। यह छात्रों में रचनात्मकता विकसित करने में मदद करती है। यह छात्रों में अवलोकन की शक्ति विकसित होती है और ज्ञान प्राप्त करने के लिए स्व गतिविधि का उपयोग किया जाता है। तो ह्यूरिस्टिक विधि का जो लाभ नहीं है साथियों, उसका चयन आपको तेरहवें प्रश्न में करना है। साथियों ह्यूरिस्टिक मतलब खोज विधि की यहाँ पर बात की जा रही है, तो ज्ञान प्राप्त करने के लिए स्व गतिविधि का भी उपयोग किया जाता है। स्व गति मतलब स्वयं खोज कर, ये तो बिल्कुल सही बात है। रचनात्मकता भी विकसित इससे होती है, तो पहला या तीसरा दोनों में से एक सही रहेगा तेरहवें प्रश्न में। साथियों पहला विकल्प कह रहा है कि तेज प्रक्रिया होने के नाते यह एक निश्चित समय अवधि में निर्धारित पाठ्यक्रम को पूरा करने में सहायता कर सकती है, ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें तो समय ज़्यादा लगता है, पाठ्यक्रम समय से समाप्त नहीं हो पाता इस पद्धति से। अतः विकल्प नंबर जो आपका एक है, यही तेरहवें प्रश्न में आपका आंसर होगा। ये ह्यूरिस्टिक विधि का लाभ नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चौदह पर, तो आपके चौदहवां प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या चौदह, समस्या को परिभाषित करना, समस्या का विश्लेषण करना, डाटा का ग्रहण करना, डेटा की व्याख्या करना, परिकल्पना का परीक्षण करना और सामान्यीकरण करना, ये निम्न में से कार्य प्रणालियाँ है। परिचर्चा के चरण है ये, समस्या समाधान के चरण है ये, परियोजना विधि के चयन है ये, या पर्यवेक्षित अध्ययन विधि के चयन है ये। देखिए प्रश्न नंबर चौदह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सबसे पहले समस्या को परिभाषित किया जा रहा है, ठीक है।
फिर समस्या का विश्लेषण किया जा रहा है, फिर डाटा का ग्रहण किया जा रहा है, उसकी व्याख्या की जा रही है, परिकल्पना का परीक्षण किया जा रहा है और सबसे अंत में सामान्यीकरण किया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें परियोजना या पर्यवेक्षित अध्ययन विधि में नहीं होती है, बल्कि ये सारी चीज़ें समस्या समाधान में होती है। ऊपर परिभाषित करना एक जैसा नहीं लग रहा है, समस्या को परिभाषित करना, समाधान, ठीक है, समस्या समाधान। तो यहाँ सेकंड विकल्प आपके चौदहवें प्रश्न में सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पंद्रह पर। तो आपके पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं साथियों। पंद्रहवां प्रश्न है, वैज्ञानिक विधि का प्रथम चरण होता है परिकल्पना का निर्माण करना, अवलोकन करना, प्रयोग करना और प्रयोग के परिणाम का अनुमान लगाना। देखो प्रथम चरण मतलब फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप पर जो वैज्ञानिक विधि होती है उसमें क्या किया जाता है। पंद्रहवें प्रश्न में आपके जो सही उत्तर है, सबसे पहले ही प्रयोग तो नहीं करेंगे, प्रयोग के परिणाम का अनुमान सबसे पहले नहीं लगाएंगे। पहला या दूसरा विकल्प आपके सही है साथियों। को, कौन सा विकल्प सही रहेगा? देखो वैज्ञानिक विधि का जो प्रथम चरण होता है वो है परिकल्पना का निर्माण करना, कि सबसे पहले परिकल्पना बनाई जाती है कि भाई आखिर हमें करना क्या है, कैसे करना है। परिकल्पना का निर्माण वैज्ञानिक विधि में सबसे पहले किया जाता है। विकल्प एक आपके पंद्रहवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सोलह पर। तो चलिए सोलहवां प्रश्न देखेंगे आपके प्रश्न नंबर सोलह। पाठ योजना में सबसे पहले क्या निर्धारित किया जाता है? उद्देश्य, प्रणाली, पाठ्य वस्तु और गृह कार्य। देखो पाठ योजना बनाते क्यों हैं, क्यों बनाते हैं? ताकि निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति हो सके, हमें कक्षा शिक्षण में शिक्षण बेहतर हो सके, बच्चों को अच्छे से समझ में आ सके, बच्चे अच्छे से उस चीज़ को सीख सके, इसलिए हम पाठ्य योजना बनाते हैं। तो साथियों क्या गृह कार्य सबसे पहले निर्धारित किया जाता है पाठ्य योजना में? पाठ्य वस्तु निर्धारित की जाती है, प्रणाली मतलब विधि निर्धारित की जाती है या उद्देश्य? तो सोलहवें प्रश्न में आपका जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा विकल्प नंबर एक। पाठ्य योजना में सबसे पहले उद्देश्य निर्धारित किए जाते हैं। क्या निर्धारित किए जाते हैं? उद्देश्य। विकल्प नंबर आपका एक सही है साथियों प्रश्न संख्या सोलह में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सत्रह की ओर। देखो वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो के एंड में एक लाइक और एक शेयर जरूर करिएगा साथियों, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रोज डेली मिल जाएगी। रोज डेली कम से कम दो वीडियो आती है इस चैनल पर, पूर्ण रूप से निःशुल्क है, ठीक है। इसके अलावा और हमारा कोई भी चैनल नहीं है, कोई भी। टेलीग्राम पर है एक चैनल, वो उसमें मैं पीडीएफ वगैरह डालता रहता हूँ। तो चलिए सत्रहवां प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह, हिंदी शिक्षण में मानसिक विकलांग छात्रों के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? प्रश्नोत्तर विधि, पुस्तक विधि, समस्या विधि और रेखाली विधि। देखो जो बालक मानसिक रूप से विकलांग है, मतलब मानसिक रूप से विकलांग मतलब दिखने में तो नॉर्मल है, लेकिन एक तरह से मंद बुद्धि है या थोड़े कमजोर है, उनके लिए मानसिक विकलांग शब्द का प्रयोग किया जाता है। साथियों मानसिक विकलांग छात्रों के लिए जो उपयुक्त शिक्षण विधि होती है वो है ड्रेकाली विधि। ड्रेकाली विधि का आविष्कार ड्रेकाली के द्वारा ही किया गया था और यह विधि पूर्ण रूप से मानसिक विकारग्रस्त बालकों के लिए होती है। चौथा विकल्प आपके सत्रहवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 18 पर। तो अठारहवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न संख्या 18, एपिडाइस्कोप उपकरण काम में आता है, किस काम में आता है? विकल्पों को देखिए। अब चित्रों को बड़े आकार में दिखाने हेतु काम आता है, चित्रों को समान आकार में ही दिखाने हेतु काम आता है, चित्रों को छोटे आकार में दिखाने हेतु काम आता है और इनमें से कोई कार्य संभव नहीं है। तो देखो जो एपिडाइस्कोप होता है साथियों, ये उपकरण चित्रों को समान आकार मतलब एक जैसा, भाई जैसा दिख रहा है वैसा ही आकार दिखाएंगे तो ए, क्या मतलब आ रहा है फिर उस उपकरण का, तो ये गलत है। इनमें से कोई कार्य संभव नहीं मतलब इनमें से कोई नहीं वाला विकल्प है ये तो, तो इसको भी हम यहाँ से हटा देते हैं। अब आपके पास है पहला और तीसरा, छोटे आकार में दिखाने के लिए या बड़े आकार में। तो एपिडाइस्कोप जो कि एक दृश्य सामग्री है साथियों, इसमें क्या किया जाता है, जो छोटे चित्र होते हैं उनको बड़े आकार में देखने के लिए इस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। विकल्प एक आपके अठारहवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या 19 पर। तो चलिए उन्नीसवां क्वेश्चन देखते हैं आपके प्रश्न नंबर 19। उन्नीसवां प्रश्न है, कक्षा शिक्षण में सर्वाधिक उपयोगी दृश्य सामग्री है श्यामपट्ट, चार्ट्स, प्रतिरूप और चित्र। देखो दृश्य सामग्री मतलब जिसमें सिर्फ दिखाई देता है, उसमें सुनाई नहीं देता है, सिर्फ क्या क्या होता है, दिखाई देता है, उस चीज को हम देख ही सकते हैं सिर्फ। तो श्यामपट्ट भी दृश्य है, चार्ट्स भी दृश्य है, प्रतिरूप भी दृश्य है, चित्र भी दृश्य है। लेकिन यहाँ बात पूछी जा रही है कि कक्षा शिक्षण में बच्चों को जो हम क्लासरूम के अंदर पढ़ाते हैं, टीचिंग करवाते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा उपयोग किसका किया जाता है? तो भाई सबसे ज़्यादा उपयोग चित्र, प्रतिरूप या चार्ट का नहीं किया जाता है, बल्कि जो श्यामपट्ट होता है इसका सबसे ज़्यादा उपयोग कक्षा शिक्षण में हम करते हैं। विकल्प एक आपके प्रश्न नंबर 19 में सही है। याद रखिएगा श्यामपट्ट को ही सबसे ज़्यादा यूज में लिया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या 20 की ओर। बीसवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर 20 है। प्रश्न 20, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के उपरांत छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए अधिगम की जांच हेतु किया जाने वाला परीक्षण कहलाता है। निदानात्मक परीक्षण कहलाता है, उपचारात्मक परीक्षण कहलाता है, उपलब्धि परीक्षण कहलाता है या इनमें से सभी। देखो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के उपरांत मतलब ये प्रक्रिया क्या हो चुकी है, पूरी हो चुकी है। उपरांत मतलब पूरी होने के बाद में छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए कि भाई जो बच्चों ने सीखा है, ग्रहण किया है, उस अधिगम की जांच आपको करना है। तो क्या निदान करेंगे? जी नहीं, निदान में तो हम छात्रों की कमियों को निकालते हैं, उपचार में उन कमियों को दूर किया जाता है। लेकिन जो उपलब्धि परीक्षण, जिसको हम निष्पत्ति परीक्षण भी कहते हैं, क्या कहते हैं, निष्पत्ति परीक्षण भी कहते हैं, आप इसको उपलब्धि परीक्षण भी कह सकते हो।
अगर आपको ऐसा करना है तो उपलब्धि परीक्षण या निष्पत्ति परीक्षण की जरूरत पड़ती है साथियों। अतः तीसरा विकल्प आपके बीसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 21 पर। साथियों इक्कीसवां प्रश्न है, राम का भाई श्याम क्रिकेट खेल रहा है, वाक्य में उद्देश्य है राम, श्याम, क्रिकेट और खेल। तो देखो यहाँ पर उद्देश्य का मतलब किससे लिया जाता है, कर्ता से लिया जाता है। कर्ता मतलब जो क्रिया करता है। तो साथियों यहाँ क्रिया किसके द्वारा की जा रही है, राम के द्वारा या श्याम के द्वारा? क्रिकेट किसके द्वारा खेला जा रहा है, श्याम के द्वारा। अतः दिए गए जो प्रश्न है इसमें श्याम क्या है साथियों, उद्देश्य है, क्योंकि उद्देश्य का मतलब कर्ता से लिया जाता है और कर्ता क्या करता है, क्रिया करता है वाक्य में। तो अतः दूसरा विकल्प आपके इक्कीसवें प्रश्न में सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 22 की ओर। साथियों बाईसवां प्रश्न है, हजारों लोगों को मौत के घाट उतारकर वह तूफान थमा था। यह वाक्य रचना की दृष्टि से है, संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य है, सरल वाक्य है और इनमें से कोई भी नहीं। तो इनमें से कोई भी नहीं वाला विकल्प हम यहाँ से हटा देते हैं। देखो तीन विकल्प बचे, संयुक्त, सरल और मिश्र। हजारों लोगों को मौत के घाट उतारकर वह तूफान थमा था, तो कोई संयोजक चिन्ह नहीं है, कोई विभाजक चिन्ह नहीं है, ना ही कोई एक वाक्य दूसरे पर आश्रित है। अतः ऐसे स्थान पर वो सरल या संयुक्त वाक्य नहीं होता है, बल्कि वो सॉरी वो मिश्र या संयुक्त वाक्य नहीं होता है, बल्कि वो कैसा वाक्य होता है साथियों, सरल वाक्य या साधारण वाक्य होता है। तो तीसरा विकल्प आपके बाईसवें प्रश्न में सही है। तो साथियों प्रश्न संख्या तेईस है आपके, इनमें से पुल्लिंग शब्द है रसोई, जाति, घड़ी और बल्ब। देखो रसोई, रसोई अच्छी होती है, अच्छी होती है मतलब रसोई शब्द क्या है, स्त्रीलिंग है। जाति अच्छी होती है, जाति मतलब वर्ग विशेष, कास्ट वगैरह की बात की जा रही है, तो ये भी क्या है, स्त्रीलिंग। घड़ी अच्छी होती है तो ये भी स्त्रीलिंग, लेकिन बल्ब अच्छा होता है तो ये फिर क्या हुआ साथियों, पुल्लिंग हुआ। विकल्प नंबर आपका चार सही है ट्वेंटी थ्री में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर पर। तो देखो प्रश्न संख्या चौबीस है आपके, निम्नलिखित वाक्यों में से मिश्र संयुक्त वाक्य कौन सा है? मेरे पिताजी अस्वस्थ है और पलंग पर लेटे हैं, अतः वे अभी बाजार नहीं जा सकते। हमें जल्दी चलना होगा ताकि समय पर पहुंचे और जल्दी लौट भी आए। मैंने समझाया और उसने भूल सुधार ली तथा उसने फिर कभी गलती नहीं की। क्योंकि लड़का जल्दी नहीं उठा था इसलिए वह बस पकड़ सका और इसलिए वह समय पर भी पहुंच सका। तो वाक्य थोड़ा अटपटा है, प्रश्न थोड़ा अटपटा है, उलझा हुआ है। मिश्र और संयुक्त वाक्य आपको देखना, मतलब वाक्य पहले कैसा होना चाहिए, मिश्र होना चाहिए और उसके बाद में संयुक्त होना चाहिए। तो देखो मिश्र। पहला विकल्प देखते हैं, मेरे पिताजी अस्वस्थ है और और मतलब यहाँ पर पलंग पर लेटे हैं, तो ये पहले क्या हुआ साथियों, ये पहले संयुक्त हो रहा है, आपको पहले क्या देखना है मिश्र, तो ये आपका उत्तर नहीं रहेगा चौबीसवें प्रश्न में। फिर दूसरा विकल्प देखें, हमें जल्दी चलना होगा ताकि समय पर पहुंचे, ताकि मिश्र है और जल्दी भी, जल्दी लौट भी जाए, तो और यहाँ संयुक्त का बोध करा रहा है, तो मतलब ये मिश्र और संयुक्त का उदाहरण है। चौबीसवें में दूसरा विकल्प आपका सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 25 पर। पच्चीसवां प्रश्न है आपके, कौन सा युग्म बेमेल है? गीत विधि पद्य शिक्षण, द्विभाषा विधि अनुवाद शिक्षण, रंगमंच विधि नाटक शिक्षण और दंडान्वय विधि गद्य शिक्षण। देखो गीत, गीत मतलब पद्य की, यहाँ पर गीत मतलब कविता, गीत, ये पद्य शिक्षण में आता है। द्विभाषी विधि का प्रयोग अनुवाद शिक्षण में किया जाता है, रंगमंच विधि का प्रयोग नाटक शिक्षण में किया जाता है, लेकिन दंडान्वय विधि का प्रयोग गद्य में नहीं बल्कि रचना शिक्षण में किया जाता है साथियों। अतः जो चौथा विकल्प है पच्चीसवें प्रश्न में, ये क्या है, गलत है, ये बेमेल हो रहा है। अतः चौथा विकल्प ही पच्चीसवें में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 26 पर। तो चलिए छब्बीसवां प्रश्न देखते हैं आपके प्रश्न नंबर 26, किस भाषा शिक्षण सिद्धांत से अध्यापक की वस्तु में रोचकता आती है? अभ्यास का सिद्धांत, मौखिक कार्य का सिद्धांत, क्रियाशीलता का सिद्धांत और नियोजन का सिद्धांत। जो अध्यापक की जो विषय वस्तु होती है, जो बच्चों को पढ़ाना होता है, तो कौन सा सिद्धांत अपनाए अध्यापक जिससे उसकी विषय वस्तु में रोचकता है, छात्र उसमें रुचि लेने लग जाए साथियों। तो यहाँ पर सही विकल्प रहेगा आपके क्रियाशीलता का सिद्धांत, क्योंकि क्रिया आधारित चीजें रहेंगी तो बच्चों की उसमें रुचि रहेगी, बच्चा उसको करके सीखेगा तो निश्चित रूप से रुचि भी आएगी। अतः तीसरा विकल्प आपके छब्बीसवें प्रश्न में सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 27 पर। इसका उत्तर नियोजन का सिद्धांत भी हो सकता है, क्योंकि नियोजन में पहले ही ऐसी योजना बना ली जिससे बच्चे की रुचि बढ़े, तो तीसरा और चौथा दोनों हो सकता है यहाँ पर, बट थर्ड विकल्प फर्स्ट चॉइस। चलिए आगे बढ़ेंगे सत्ताईसवें प्रश्न पर। तो प्रश्न नंबर 27, वह घर आया, फिर यहाँ कुछ विराम चिन्ह लगा हुआ है, थोड़ी देर बाद चला गया, वाक्य में कौन सा विराम चिन्ह है? पूर्ण विराम चिन्ह, अर्ध विराम चिन्ह, अल्प विराम चिन्ह और प्रश्न चिन्ह, वाचक चिन्ह। तो ये जो बीच में जो विराम चिन्ह लगा हुआ है इसको आपको देखना है साथियों। पूर्ण विराम चिन्ह नहीं है ये, पूर्ण विराम चिन्ह तो वाक्य के अंत में लगता है। ये प्रश्नवाचक चिन्ह भी नहीं है, प्रश्नवाचक चिन्ह इस प्रकार से होता है साथियों। सत्ताईसवें प्रश्न में आपके जो सही उत्तर है ये अल्प विराम चिन्ह भी नहीं है, अल्प विराम चिन्ह तो इस प्रकार से लगाते हैं हल्का सा, या ये ठीक है छोटा सा, ये क्या है अर्ध विराम चिन्ह है। सत्ताईसवें प्रश्न में आपके दूसरा विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 28 पर। तो चलिए अट्ठाईसवां प्रश्न देखेंगे।
कौन सा शुद्ध शब्द है? निरीक्षण निरीक्षण, चौथा, चारों ही विकल्प में निरीक्षण दे रखा है, लेकिन आपको शुद्ध शब्द का चयन करना है। तो पहली चीज तो निरीक्षण जो न होता है इसमें छोटी की मात्रा लगती है, तो तीसरा चौथा तो गलत हो गया। फिर उसके बाद में इक्षण, इक्षण साथियों निह प्लस इक्षण, इक्षण इस प्रकार लिखा जाता है, तो मतलब रे में फिर बड़ी की मात्रा लगेगी ये वाला। तो विकल्प नंबर एक जो है यह निरीक्षण शब्द क्या है, शुद्ध है। अट्ठाईसवें में आपके पहला विकल्प सही है। अब आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन मतलब उनतीसवां प्रश्न। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। किसी प्रश्न में कोई त्रुटि नजर आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। और साथियों आपको मैं बता दूं कि इसी प्रकार से वीडियो लगातार अपडेट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा और निःशुल्क ये सारी चीज़ें आप इस चैनल से ले सकते हो। उनतीसवां प्रश्न है, अंतेवासी का अर्थ है जो कहा न गया हो, अंक में सोने वाला, अंक में स्थान पाया हुआ और गुरु के साथ रहने वाला। तो इनमें से किस विकल्प में अंतेवासी का सही अर्थ दे रखा है? उनतीसवें प्रश्न में सही जो उत्तर है साथियों, अंतेवासी का मतलब होता है वह जो गुरु के साथ रहता हो उसको ही अंतेवासी कहा जाता है। चौथा विकल्प है उनतीसवें में सही। आज का अंतिम और तीसवां प्रश्न देख लेते हैं। तो अंतिम और तीसवां प्रश्न है, चौराहा शब्द में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, बहुव्रीहि समास है, द्विगु समास है और अव्ययीभाव समास है। तो चौराहा मतलब चार राहों का जहां संगम होता है वो चौराहा कहलाता है। प्रथम पद संख्यावाची है और द्वितीय पद के समूह का बोध करा रहा है, तो फिर वहां पर द्विगु समास कहलाएगा। ऐसा द्विगु समास में होता है। थर्ड विकल्प आपके तीसवें प्रश्न में सही है। यह आज का टेस्ट पूरा हुआ साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।